हेलो माय डियर फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? उम्मीद आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Arripay के रिगार्डिंग। Arripay में हमें जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं उन सभी प्रॉब्लम को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जब Arripay लॉगिन करते हैं तो लॉगिन वाया एसएमएस ही करना है। यहाँ पे लॉगिन वाया पासवर्ड आपको नहीं करना है। यहाँ पर आपको एसएमएस लिखा दिखता है तो आपको लॉगिन वाया एसएमएस कर लेना है। सबसे पहला ये इशू रहता है कि हमें लॉगिन करने में प्रॉब्लम आ रही है जबकि हमारा पासवर्ड सेम है। तो अपडेट आने के बाद से क्या हुआ है दोस्तों, जब अपडेट आया है उसके बाद से सभी पासवर्ड रीसेट हो गए हैं। तो हमें अपना नया पासवर्ड क्रिएट करना है। उसके लिए सबसे पहले हमें लॉगिन वाया एसएमएस लॉगिन कर लेना है। लॉगिन कर लेने के बाद बात आती है बेसिक डिटेल्स की। तो बेसिक डिटेल में एक इशू हमारा रहता है एड्रेस। तो एड्रेस में आप सिर्फ सिटी नेम ही यूज़ करें। सिटी नेम यूज़ करने से क्या बेनिफिट होंगे वहाँ पर आपको दोस्तों, जो भी आपका सिटी नेम रहेगा वो कॉमन रहेगा आपके आधार कार्ड में भी, आपके बैंक डिटेल में भी, ठीक है। दूसरा चीज़ मैं अपनी वीडियोज़ में बताता हूँ कि जो आपका बैंक जो आप ऐड करने जा रहे हैं, चाहे वो आपका ब्रदर का है, सिस्टर का है, या आपके फ्रेंड का है, या पेरेंट्स का है, तो उसमें जो आपका बैंक में जो नेम होगा वही बेनिफिशरी नेम आप यहाँ पर यूज़ करें। अगर फर्स्ट नेम है सिर्फ तो मिडल नेम और लास्ट नेम यूज ना करें, फर्स्ट नेम यूज़ करें। मिडल नेम नहीं है तो इसको छोड़ के first name last name use करें। यहाँ पर आपको अपनी रियल बैंक डिटेल्स के साथ मैच करते हुए अपना नाम यूज करना है, ठीक है। ईमेल आप यहाँ पर सेंड पे क्लिक करेंगे तो अगर पहला ओटीपी आपका यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं होता है, एरर आता है, तो आप दोबारा से सेंड पे क्लिक करें, आपका सेकंड ओटीपी यहाँ पर एक्सेप्ट हो जाएगा। ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई है। अब हम आते हैं यहाँ पर अपनी डिटेल्स के बाद, ठीक है। तीसरी क्या रहता है कि आप यहाँ पर फुल्ली वेरीफाई ना करें दोस्तों। अगर आप फुल्ली वेरीफाई कर देंगे तो कोई भी एक डिटेल ऐसी हो जाएगी जो आपके बैंक के साथ मिसमैच हो जाएगी। अगर ऐसा हो जाता है तो फिर से आपकी पेमेंट फंसने के चांसेस आ जाते हैं। तो हम यहाँ पर आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप सिर्फ बेसिक और सेमी वेरीफाइड ही करें, क्योंकि सेमी वेरीफाइड में हमें एक दिन में पाँच हज़ार डॉलर विड्रॉ की लिमिट मिल जाती है, जो कि काफ़ी बड़ा अमाउंट है। अभी हम आगे बढ़ते हैं कि विड्रॉ करने के लिए हमें क्या कंडीशंस की ज़रूरत पड़ती है। तो विड्रॉ के लिए Arripay की मिनिमम कंडीशन है कि आपके अकाउंट में टेन डॉलर होने चाहिए। Arripay अकाउंट में टेन डॉलर की वैल्यू जो है अमाउंट होना चाहिए, उसका विड्रॉ कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि हम इसमें कौन सा बैंक अकाउंट ऐड करेंगे जिससे हमें सबमिट फील्ड का इश्यू ना आए। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप पेटीएम और एयरटेल पेमेंट बैंक इसमें यूज ना करें। इन दोनों बैंक में विड्रॉ करने में आपको सबमिट फील्ड की इश्यू से फेस करनी पड़ सकती है। ये अदर कंट्री का जो है, यहाँ पर मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर पेमेंट फीस तीन डॉलर है, अपने यहाँ इंडिया में वन पॉइंट टू डॉलर की जो फी लगती है। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि सबमिट फील्ड का इश्यू आपको <coughs> पेटीएम और एयरटेल पेमेंट बैंक में ही ये इश्यू फेस करना पड़ेगा। आपके पास कोई अदर बैंक है तो वो आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो मैंने आपको उम्मीद है सारी चीज़ें समझा दी हैं कि आपको स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक क्या चीज़ें फेस करनी पड़ सकती हैं और आपको क्या-क्या स्टेप्स लेने होंगे। तो अगर फिर भी कोई डाउट है तो स्क्रीन पर आपने मेरा मोबाइल नंबर देख लिया, आप मुझे वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना जो है व्हाट्सएप का लिंक डाल दिया, आप मुझे वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, ताकि आपको ऐसे ही नॉलेज वाली वीडियोज़ मिलती रहें। Thank.